नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। एक्चुअली आज देख रहे होंगे आप कुछ पीछे का बैकग्राउंड कुछ अलग है, बिल्कुल अलग है साहब, क्योंकि मैं एक दिन के लिए गांव आया था, कुछ इमरजेंसी थी और पापा ने भी कहा कि नहीं नहीं गांव घूमना है, चलो एक दिन के लिए चलते हैं। तो मैं तो आज निकलूँगा यहाँ से और फ़िलहाल पिताजी और मम्मी जी यहीं रह जाएंगे, उनको फ़िलहाल यहाँ छोड़ के सब कुछ अपना सब कुछ वेल मेंटेन है, कोई दिक्कत नहीं है। तो जब भी उनका दिल करता है यहाँ आ जाते हैं और अपना जब तक दिल करता रहते हैं उसके बाद फिर बोलते हैं हमें लेके जाओ, तो हम जो है फिर अपना दिल्ली बैक टू पवेलियन, वो वाला हाल हो जाता है। तो आज मेन चीज़ है कि थोड़ा सा ट्रैफिक में रहा तो ज़्यादा अपडेट रह नहीं पाया, और बाकी जो G20 का है उसके बारे में बात करते हैं। कुछ Shiba Inu की एक न्यूज़ मुझे मिल गई कि साहब किस्मत कैसे बदलती है, उसके बारे में भी बताता हूँ कि बंदे ने थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट किया और वो वो कहते हैं मिलियनेयर बन गया कुल चौदह महीने में, केवल फोर्टीन। और वो लेकिन क्या था कि सही टाइम पर सही इन्वेस्टमेंट और सही टाइम पर एग्जिट। मैंने कहा था ना प्रॉफिट बुकिंग मस्ट, तो वो क्या है कि सही टाइम आपका होना चाहिए कि आप कब सही टाइम पर एंट्री कर रहे हैं और कब आप एग्जिट कर रहे हैं। तो वही उस बंदे का, वो कहते हैं लक बाई चांस वाली बात होती है कई बार, ये हम सोचते कुछ है और हो कुछ जाता है, लेकिन यह है कि उसका लक था, Shiba Inu ने उसको मिलियनेयर बना दिया। वो मैं आपको स्क्रीनशॉट दूंगा, आप देख लीजिएगा। लेकिन अभी हम बात करते हैं अपने G20 की कि G20 में क्या चला। बहुत कुछ अच्छा चला, बहुत कुछ ख़राब चला, लेकिन मेन चीज़ था कि जो हमें चाहिए था वो नहीं मिला। यानी रूल्स एंड रेगुलेशंस पे बहुत ही क्लियर कट कुछ चाहिए था, वो अभी क्लियर कट नहीं मिला। और वो जी हमें लगता है कि शायद और अभी हमें इंतज़ार करना पड़ेगा, और इंतज़ार भी शायद अगस्त सितंबर अक्टूबर तक भी जा सकता है। जा क्या सकता है, आपको इंतज़ार करना ही पड़ेगा और कोई चारा नहीं है, क्योंकि जो भी मीटिंग्स हैं सब हुई, सबके अपने अपने विचार थे, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं वो इस बात पे कहीं ना कहीं डिसएग्री रहे कि अभी एक साथ इसको रेगुलेट कर दिया जाए। सबका ये था कि अभी और थोड़ा इस पर सोच विचार कर लिया जाए, थोड़ा सा और इसको कहते हैं जांच परख लिया जाए। यानी अभी तक इनको crypto के बारे में कुछ भी जानकारी है ही नहीं। <laughs> भाई यही कहेंगे कि आप इतने दिनों से ये सब हो रहा है, उसके बाद भी आप एक सही जानकारी नहीं जुटा पाए, तो इसका मतलब यही है कि आपकी या तो इंटरेस्ट नहीं है या आप उसको इतनी ईजिली और जल्दी से करना नहीं चाहते। कहीं ना कहीं जो सीबीडीसी यानी जो डिजिटल करेंसी है हर एक कंट्री की, वो सामने आ रही है, हर एक सरकार उसी को प्रमोट करने में लगी है और उसी के तरफ उसका ध्यान भी ज़्यादा है। तो बात वही है कि जब तक ये सीबीडीसी का, क्योंकि इनको पता है हम सीबीडीसी को ये पाँच छः महीने का जो इन्होंने टाइम लिया है, तब तक ये उसको और थोड़ा प्रमोट कर लेंगे और थोड़ा सा उसको ग्रो कर लेंगे, उसके बाद ये cryptocurrency के बारे में सोचेंगे। और वो भी cryptocurrency को करेंसी नहीं, केवल असेट्स के रूप में, यानी प्रतिभूति के रूप में। आप उसको ये कहोगे करेंसी के रूप में, यानी कि डिजिटली लेन देन जिसे कहते हैं, आप कर लीजिए, वो एक अलग बात है, लेकिन सरकार इसको कभी भी मान्यता शायद नहीं देगी। आप इजीली अपना नॉर्मली वैसे कर सकते हैं, कर लो, लेकिन एक फिएट करेंसी के तौर पे शायद cryptocurrency को सरकार नहीं अपनाएगी।
और यहाँ पर मीटिंग में निर्मला सीतारमण जी ने जो
There was a seminar on policy perspectives debating the road to policy consensus on cryptocurrencies. This seminar was also of great interest for most members who participated. That was held on 23rd February. Uh, it was to deepen the discussion around crypto assets and to foster better understanding of the broader implications of uh, crypto assets. Then, continuing the theme of crypto, there was a panel discussion on leveraging national payment systems to enhance cross-border payment arrangements. It also had inputs on what happens to the cryptocurrencies which banks have uh, bought out, like the way India's Reserve Bank has also come up with uh, a pilot for both retail and for wholesale use of cryptocurrencies, that is. CBDs, central bank driven currencies. Then there was an, a third event in which crypto could play a role. That event was the SME financing and bridging the gap, which was also organized for the delegates. So all of them um, have been well attended, well received, um, and there's a lot of discussion about it. On the debt vulnerability, the IMF, World Bank, and the Indian presidency co-chaired and hosted a meeting of the Global Sovereign Debt Roundtable on the sidelines of the meeting. The objective of this debt roundtable is to bring together a diverse group of stakeholders to share their views and to coordinate and collaborate on global debt policy issues. Participants also of the roundtable.
अपने फाइनेंस मिनिस्टर को उन्होंने ठीक है जो कुछ बोला अच्छा बोला, बाकी यही है कि जो देखिए हम एक क्लियरिटी चाहिए थी वो नहीं मिली। अब ये है कि देखते हैं आगे क्या होता है। अभी तो उन्होंने यही बोला कि अभी आप और वेट कीजिए, यही है। और हर जगह जो भी आप चाहे अमेरिका से ले लीजिए, चाहे कनाडा से ले लीजिए, जहाँ से भी लीजिए, हर एक की न्यूज़ यही है कि अभी थोड़ा सा और इसको जो है हम समझ लेते हैं, उसके बाद इसको रेगुलेट करेंगे। तो अब ये बात आपकी सितंबर अक्टूबर तक टल गई है फिलहाल। लेकिन ये है कहीं से भी बैन वाली सिचुएशन नहीं है। आप थोड़ा सा इस चीज़ से एग्री रहें हर तरीके से। आप वो वाला जो डर है ना वो आप अपने दिलो दिमाग से निकाल दीजिए कि कहीं कोई बैन की सिचुएशन आएगी, वो नहीं आएगी। अब लेते हैं Shiba Inu की बात। तो देखिए इस, इस बंदे ने Shiba Inu में इन्वेस्ट किया था 2020 में, 2020 से लेकर 2021 तक इसका ऑल टाइम हाई बना, और केवल 14 महीने, और 14 महीने में इसका कुछ डॉलर, कुछ हज़ार में डॉलर हैं, वो किस हुए कितना में चेंज हो गया वो आप खुद देख लीजिए। क्योंकि वो कहते हैं लक बाई चांस, किस्मत अच्छी थी अगले की कि उसने जो एक सही टाइम पर इन्वेस्टमेंट किया। दूसरा, वो कहते हैं एक ऑल टाइम हाई पर उसने एग्जिट भी किया। तो मैंने आपको पीछे भी एक वीडियो दिया था कि साहब सही टाइम पर इन्वेस्टमेंट और सही टाइम पर एग्जिट ये बहुत कंपलसरी है। अब होता क्या, देखिए cryptocurrency का नेचर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है, आपको वो चीज़ें समझनी पड़ेंगी, क्योंकि जो पहले हो गया वो एक अलग चीज़ थी, लेकिन अब बहुत कुछ चेंज हो गया, क्योंकि जो फ्यूचर ट्रेड आया है cryptocurrency में इसने बहुत कुछ चेंज कर दिया है। क्योंकि किसी का भी प्राइस ऊपर जाता है तुरंत वहाँ से उसको क्रैश करवा दिया जाता है प्रॉफिट बुक करके। तो आप वो चीज़ें अब नहीं सोच सकते जो पहले हो चुकी हैं, क्योंकि पहले फ्यूचर ट्रेड में इतना ज़्यादा लोग ना तो इंटरेस्टेड थे और ना ही इतना ज़्यादा लालच था। अब क्या है, आदमी लालच में जो है फ्यूचर ट्रेड में जाता है, बेशक उसको लॉस होता है, लेकिन फिर भी उसका इम्पैक्ट जाता है लॉन्ग टाइम होल्डर्स पर जो बना के बैठे हुए हैं। क्यों? उनका प्राइस ऊपर नहीं जाने देते, वो ऊपर गया प्रॉफिट बुक किया, प्राइस नीचे आया, तो बस यही यही चीज़ चलती रहती है। तो इसीलिए कहता हूँ एक सही टाइम पर एक सर्टेन अमाउंट का आप जो प्रॉफिट बनता है उसको लीजिए, वही सबसे अच्छा है। लॉन्ग टाइम प्रोस्पेक्टस मैंने हमेशा बोला कि आप दो पोर्टफोलियो बना के रखिए, एक लॉन्ग टाइम के लिए कि जो छोड़ दीजिए मिल जाएगा तो बहुत अच्छा, नहीं मिलेगा आप जो है उसको अपना शॉर्ट टाइम में जो दूसरा पोर्टफोलियो है उससे अपनी जेब में डालते रहिए, प्रॉफिट को निकालिए डालिए, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। लॉन्ग टाइम के लिए हमेशा यही सोच के मत बैठो कि हमने पाँच सौ रुपये लगा दिया है, लॉन्ग टाइम के लिए हम करोड़पति बन जाएंगे। भाई ये वेल्स और एक्सचेंज आपको बनने देंगे तब ना। दूसरा यहाँ एक चीज़ और हो गई, अब आपको एक साल और वेट करना पड़ेगा, क्योंकि रूल्स एंड रेगुलेशंस आपके एक साल टल गए, क्योंकि सितंबर अक्टूबर में जाके कहीं कोई पेपर इनके रेडी होंगे, उसके बाद फिर उस पर चर्चाएं होंगी, तो आप ये मान लीजिए कम से कम 2024, तो 2024 में आपके रूल्स एंड रेगुलेशंस का आना होगा, उसके बाद कहीं कोई आपको कहते हैं एक सिक्योरिटी वो मिल पाएगी, तो तब तक क्या करोगे आप? तो इसलिए कहता हूँ कि आप जो है प्रॉफिट लेते रहिए और एक लॉन्ग टाइम का जो आपका प्रोस्पेक्टस है उसको छोड़ दीजिए साइड में, तो आपने छोड़ दिया, जितना बढ़ेगा बढ़ेगा, लॉस में जाएगा लॉस में जाएगा, वहाँ हमें ज़्यादा सोचना नहीं है। बाकी देखिए आपकी मर्जी है, जैसा आपको ठीक लगता है वो कीजिए। और बाकी मैं आज यहाँ से निकल रहा हूँ बस थोड़ी देर में, बाकी मम्मी और पापा यहीं रहेंगे अभी दो चार दिन, जब उनका मन करेगा तब फिर दोबारा से कॉल आएगा मेरे पास कि आ जाओ हम दिल्ली चलेंगे, तो बस निकलेंगे। बाकी अभी जो न्यू वाली अपनी गाड़ी जो अभी परचेज़ की है सामने खड़ी हुई देख रहे हैं, अपना ट्रैक्टर खड़ा हुआ है, बाकी इसके जो भी और एप्रेस वगैरह हैं घर पे, ये नीचे का है, बाकी एक फर्स्ट फ्लोर ऊपर मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ। वैसे पहले भी मैं आपको अपडेट कर चुका हूँ। ये हमारा नीचे का पूरा हॉल है जहाँ पर पूरा एक तरह से जो अनाज पैदा होता है उसको यहाँ पे स्टोर किया जाता है। तो ये पूरा बस वही है। कुछ ये खेत में लगाने के लिए वायर जो आते हैं कटीले वो पड़े हुए हैं, तो ये लगने हैं। तो पिताजी को कुछ यही काम थोड़ा सा करवाना है, क्योंकि ये आजकल गाय और जो जंगली सुअर होते हैं वो थोड़ा सा लॉस ज़्यादा कर रहे हैं। तो बस इसको लगवाने के लिए पिताजी थोड़ा सा यहाँ रुकेंगे, लेबर से लगवा के उसके बाद फिर हमें यहाँ से अपडेट करेंगे कि आ जाओ ले जाओ। तो ये है कुछ हमारा नीचे का पोर्शन, बाकी फर्स्ट फ्लोर अलग है, मैं अभी दिखा देता हूँ वो भी थोड़ा सा।
ये हमारे कुछ फूल पौधे लगे हुए हैं और ये हमारा फ्रंट एलिवेशन है घर का और ये यहाँ से एक तरह से एग्जिट है, मेन गेट। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे किसी नए अपडेट के साथ नई वीडियो में। और जानकारी कैसी लगी, घर कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।